हेलो दोस्तों इस iPhone X को मैं लाश्ट 15 डे से यूज़ कर रहा हूँ और इसमें मुझे पसंद आने वाली बहुत सी बात हैं जैसे इस फोन का कैमरा और इस कैमरे के एफेक्ट्स इसकी सुपरफास टच जैसे कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं इसका इंटरफेस जो की बहुत ही अच्छा है इसकी स्पीड और इसका स्टाइलिशा लोग पर दोस्तों लाश्ट 15 दिन में मैंने कुछ कम्या भी इस फोन में मैसूस की हैं वो इस वीडियो के माध्यम से मै आपको पूरी डेटेल से बताऊंगा अलांकि आज की डेट में किसी भी स्मार्टफोन को हम 100% प्रफेक्ट तो नहीं कह सकते पर फिर भी अगर आप एक आईफोन एक्स लेना चाहते हैं तो एक पार ये वीडियो जरूर देखेजिए और जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर देजिए क्योंकि आपके लिए मैं ऐसे अपडेट्स लाता रहता हूं वीडियो को लंबा ना खिशते हुए जल्दी से बात करते हैं हम पांच होन कमियों की जो मैंने इन 15 दों में फील की तो उनमें सबसे पहली आती है फेस लोग ये तो हम सब जानते हैं कि आईफोन ए S8 या OnePlus T में इस तरह का कोई इशू नहीं है उसमें लोग ओपन करते ही स्लाइड नहीं करना पड़ता डिरेक्ट मेनु शो हो जाता है इवन किसी फिंगर सेंसरल मोबाइल में भी अगर हम उसका यूज करते हैं तो उसमें लोग खुलने के लिए जैसे फिंगर प्रिंट वो टच करा और लोग सिधा खुल जाता है और मेनुष शो होने लग जाता है यहां स्लाइड नहीं करना पड़ता होप कि एपल अपनी नेक्स्ट अप्डेट में इसका ध्यान रखेगा और हो सकता है इस इस इसू को रिसूल किया जाएगा सेकंड मोस्ट इंपोर्टन पॉइं के 100% चांसेज बने रहेंगे मेन हम इसे कभी भी बेफिकर होकर किसी टेबल पर नहीं रख सकते हैं क्योंकि कोई भी नहीं चाहेगा कि उसके इतने महेंगे स्मार्टफोन के कैमरा के लैंस पर किसी भी तरह का स्क्रैच पड़े और उसकी क्वालिटी डाउन हो ठर्ड इसकी बिल्ट क्वालिटी में हम यहां बात कर रहे हैं इसकी बोडी का बहुत ज़्यादा स्लिपरी होना यह फोन काफी ज़्यादा हाथ से स्लिप होता है अगर बाइचांस आपसे इसका बैक केज तूट जाता है गिर कर तो आईफोन केर में आज की डेट में इसका 5.5mm jack दोस्तो आईफोन X में अगर कोई भी earphone रगाना चाहते हो तो आपको यह jack साथ में रखना होगा नहीं तो आपको यह वाले earphone हमेशे साथ में रखने होगे अब हर जगह ना तो हम इस jack को साथ ले जा सकते हैं और ना ही यह वाले earphone हमें हर जगह मिल सकते हैं तो अगर इस में इस jack की जगह पर अगर 3.5 mm का jack डारेक्ट दिया होता फोन में तो ज़्यादा अच्छा होता तो दोस्तो ये थे 5 ऐसी बातें जिसके करण आईफोन एक्स ने मुझे लास्ट 15 डेस में काफी डिसपोइंट किया उमीद है दोस्तो आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई झाल